कौन सी कौन सी देश में जो महारथी गण है वह जन्म लेंगे, आपको बताएंगे। महारथी गण पुण, महारथी गण पुण जन्म लभिवे विदेशे जाण लो जाई फूल, से तो नाना देशरे रहिण, से तो नाना देशरे रहिण। अमेरिका में अभिमन्यु पैदा होंगे, जो विश्व युद्ध होने वाले हैं वही विश्व युद्ध में शामिल होंगे अभिमन्यु। 13 इस्लामिक देश वही भारत के साथ युद्ध करेंगे, विश्व गुरु बनेगा भारत, वही लिखा है महापुरुष मालिका में। जापान में घटोत्कच यहाँ जन्मेंगे। ओलिए महाभारत पुणी होइब पूर्ण, अच्युत कहई राम रे ଏହା सत्य वचन।
हेलो और नमस्कार दोस्तों, भविष्य मालिका के आज के इस एपिसोड में मैं आपका स्वागत करता हूं सत्या, और मेरे साथ आज जुड़े हैं मालिका रिसर्चर और जगन्नाथ कथा संस्कृति के प्रचारक बाबा दिवाकर दास महाराज जी। बाबा आपका स्वागत करता हूं।
जय जगन्नाथ।
तो दोस्तों, आज के इस एपिसोड में आप सुनने वाले हैं मालिका। आज से 500 साल पहले पंच सखाओं ने जो भविष्य के बारे में लिखे थे भविष्य मालिका, तो आज के समय में बिल्कुल वो सब एक एक करके सत्य में रूपांतरित हो रहा है। तो द्वापर युग की बात है, उस समय जो महाभारत की युद्ध हुआ था, मालिका में ये लिखा है महाभारत युद्ध का एक क्षण जो बाकी रह गया था वो कलयुग में संपन्न होगा। कब संपन्न होगा, महान योद्धाएं कब कहाँ पर जन्म लेंगे, इस विषय पर आज का ये हमारा खास बातचीत। साथ में जुड़े हैं बाबा। बाबा बताइए।
जय जगन्नाथ। सभी भक्तों को मेरे बहुत सारा प्यार और नमन करता हूँ सभी भक्तों को। तो मालिका में क्या लिखा है, 500 वर्ष पहले जो लिखा है वो मालिका के उड़िया का पद है, जो अच्युतानंद महापुरुष और पंचसखा में उड़ीसा जो जन्म लिए थे वही लिखे हैं। जो संत है आगामी भविष्य को वो देख रहे थे कि क्या क्या होने वाला है, वही लिखा है। तो अच्युतानंद महापुरुष जो उड़ीसा से हैं वो क्या लिखा है, महापुरुष क्या लिखा है, उड़िया का पद है, हमारे भक्तों को हम वो जानकारी हम देंगे।
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ
आजकल बहुत सारे लोग जो है उड़िया भाषा को भी समझ चुके हैं और समझने की कोशिश भी कर रहे हैं। आप पहले उड़िया में बताइए, फिर इसके बाद आप हिंदी में ट्रांसलेट बताएंगे।
ठीक है, मैं तो कमेंट पढ़ा रहा था भक्तों की कि सत्याबू आपके चैनल देख देख के हम उड़िया भी समझ गए हैं।
जी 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 बिल्कुल।
ठीक है, तो वही जो भक्त देखे हम उन्हीं को बताएंगे कि क्या लिखा है मालिका। तो उड़िया के पद है, महापुरुष ग्रंथ के नाम है जाई फूल मालिका। तो ग्रंथ में क्या लिखा है, महारथी गण पुण, ମହାରଥୀ ଗଣ ପୁଣ ଜନମ ଲଭିବେ ବିଦେଶେ ଜାଣ ଲୋ ଯାଇ ଫୁଲ, ସେ ତ ନାନା ଦେଶରେ ରହିଣ, ସେ ତ ନାନା ଦେଶରେ ରହିଣ। सत्यबाबू क्या लिखा है उड़िया का पद में, हम हिंदी में आपको जानकारी देंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो महापुरुष ने जो अच्युतानंद महापुरुष ने लिखा है, ये महारथी गण जो पंच पांडव है और उसके बाद जो घटोत्कच और अभिमन्यु, वो कहाँ कहाँ जन्म लेंगे।
उस समय जो महान योद्धाएं थे, महारथी थे,
महान योद्धा थे, महाभारत के युद्ध में वो शामिल थे, वो कहाँ जन्म लेंगे, कहाँ पैदा होंगे। तो वही आश्चर्य के तथ्य अच्युतानंद महापुरुष 500 साल के पहले लिखा था। हम हमारे भक्त लोग को वही बात हम आप जो दिखे हमारे वीडियो को आप देख रहे हैं, हमको उनको जरूर बताएंगे क्या लिखा है मालिका। तो महारथी गण जन्म लेंगे, कहाँ जन्म लेंगे ना, विदेश में, और जो देश के बाहर है, कौन से हाँ कौन सी कौन सी देश में जो महारथी गण है वह जन्म लेंगे, आपको बताएंगे।
फॉरेन कंट्रीज जो है वहां पे जन्म लेंगे,
अमेरिका रे अभिमन्यु जे जापाने घटोत्कच, बहु योद्धा माने जन्मिबे शुण विनता अवश्य। महापुरुष लिखा है अच्युतानंद जी ने, जो लिखा है अमेरिका में अभिमन्यु पैदा होंगे,
जन्म लेंगे।
जन्म लेंगे, और वो महाभारत युद्ध जो बाकी है उसको पूर्ण कर लेंगे। जो तो अभी तो महाभारत युद्ध नहीं, जो अभी जो विश्व युद्ध होने वाले हैं, हाँ ठीक है, वही तो जो विश्व युद्ध होने वाले हैं वही विश्व युद्ध में शामिल होंगे अभिमन्यु।
थर्ड वर्ल्ड वॉर की बात आप कर रहे हैं शायद। हाँ,
वो कहाँ जन्म लेंगे? अच्युतानंद महापुरुष 500 साल के पहले ही लिखा था जी अमेरिका में अभिमन्यु जन्म लेंगे और जापान में घटोत्कच, और जापान में घटोत्कच ही जन्म लेंगे और पैदा होकर वही भारत के साथ जो इस्लामिक देश हैं वही युद्ध करेंगे। वही भी महापुरुष लिखा है 13 इस्लामिक देश वही भारत के साथ युद्ध करेंगे।
तेरा जो मुसलमान कंट्री है,
हाँ, मुसलमान कंट्री है वही भारत के साथ जब युद्ध करें
अच्छा वो एकजुट हो गए भारत के खिलाफ जो है युद्ध की घोषणा करेंगे
वही युद्ध करेंगे। हमने वही बात हमने ही लिखा है, महापुरुष ने लिखा है, 500 साल के पहले लिखा है।
जी,
तो अब तो उड़िया की ग्रंथ जब आप नेट में सर्च करेंगे वही में भी आपको मिलेगा जो महापुरुष क्या लिखा है, जो बहुत सारा पोथियों में भी है। तो महापुरुष क्या लिखा है, तो अमेरिका में अभिमन्यु और जापान में घटोत्कच जन्म लेके जब भारत के साथ ये 13 देश युद्ध करने के लिए तैयार हो जाएंगे, इस्लामिक देश तैयार हो जाएंगे, वहीं पर जो तृतीय विश्व युद्ध होने वाला है वो तैयार हो जाएंगे, वहीं पर वो महापुरुष ने लिखा है तो वही योद्धा आएंगे। कहाँ आएंगे? भारत में आएंगे और भारत के सपक्ष में और युद्ध करेंगे और उस पर Support करेंगे।
भारत को Support करेंगे इसका मतलब। अच्छा,
और सभी जो हमारे भारत के विपक्ष है उसको नष्ट कर देंगे। वही लिखा है महापुरुष है जो बहु योद्धा माने जन्मे पे सुने विनतावश्य। उड़िया में लिखा है कि बहुत सारे योद्धा यहाँ उड़ीसा आएंगे और भारत आएंगे, और जो भारत में आके वही विपक्ष में जो
भारत के विरुद्ध जो युद्ध कर रहे हैं उनको फिर मुंह तोड़ जवाब देंगे।
मुंह तोड़ जवाब देंगे और वही भारत ही जीतेगा, विश्व गुरु बनेगा भारत, वही लिखा है महापुरुष मालिका में।
जी बिल्कुल।
और क्या लिखा है तो बहुत सारे देश में वही बात जानना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ जन्म लेंगे महापुरुष, तो जापान में घटोत्कच यहाँ जन्मेंगे और अर्जुन हाँ भीम के बेटे हैं जो घटोत्कच वहीं जन्मेंगे और वो भारत आएंगे।
जो महारथी भीम के बेटे जो है
और उसके बाद भी लिखा है ये जो भीम है वहाँ कहाँ जन्मेगा ना, भीम फ्रांस में जन्मेंगे।
फ्रांस में, अच्छा
हाँ, फ्रांस में जन्मेंगे, लोग के लोग उसको नहीं जान पाएंगे, वही योद्धा होगा तो भारत में आएंगे। और जो बहुत सारे मालिका में लिखा है और लिखा है कि जब भी युद्ध होगा, जब भी जो
ये युद्ध होगा जी,
वहीं पर सभी लोग एकजुट हो जाएंगे, हमारे जो विश्व युद्ध है भारत ही जीतेगा, वही लिखा है मालिका में।
एकजुट हो जाएंगे। अच्छा, ये थर्ड वर्ल्ड वॉर का बिल्कुल आपका इंडिकेशन है। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों जो स्वामी जी ने बोल रहे हैं कि ये आने वाला समय है, आने वाला समय ये तय करेगा कि कौन जीतेगा। लेकिन मालिका ये बता रहा है 500 से 500 साल पहले जो महान संतों ने लिखे हैं मालिका के रूप में, तो उस समय तो महाभारत में जो युद्ध हुआ था वो धनुष और तीर में हुआ था, हाथी और घोड़े में हुआ था। लेकिन अब तो वो समय नहीं है, समय बदल चुका है। तीसरे विश्व युद्ध की बात शायद हो रहा है यहाँ पे। महान संतों ने यहाँ पर तीसरे विश्व युद्ध की बात कर रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि महाभारत में जो योद्धा थे, जो रथी थे, जो महारथी थे, वो जन्म लेंगे विदेशों में और वो आएंगे भारत। और जो 13 मुसलमान कंट्री हैं जो भारत के खिलाफ युद्ध के ऐलान करेंगे, उनके खिलाफ मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो आगे सुनते हैं स्वामी जी से।
महापुरुष अच्युतानंद ने फिर से लिखा है, ओलिए महाभारत पुणी होइब पूर्ण, अच्युत कहई रामरे ଏହା सत्य वचन। जो बाकी है महाभारत युद्ध वही पूर्ण होगा, महापुरुष ने लिखा है। देश देश मध्य विवाद राम जहुँ बढ़िब, सेई समयरे रामरे खाली मुंड गड़िब। और यहाँ पे क्या लिखा है ना, जब भी युद्ध होगा तो भारत के बहुत सारा लोग मारे जाएंगे और बहुत सारा देश के लोग भी वो क्या है हैरान होकर प्रभु को स्मरण करेंगे, वही बात लिखा है। तो बहुत जल्दी ही होने वाला है, महापुरुष लिखा है ये बहुत सारे जल्दी होना। और उसके बाद में लिखा है विश्वास घातक अटई चिना, चुटी काटी देव से बेले सीना। और क्या लिखा है, जो चीन के बारे में लिखा है,
चीना का मतलब है यहाँ पे सीधा सीधा चाइना को इंडिकेशन हो रहा है। जो कंट्री है चाइना, तो उसका नाम यहाँ पे लिखा है चीना के रूप में।
हाँ, देखिए क्या लिखा है, ये विश्वासघातक अटई चीना उड़िया में लिखा है, तो उसका मतलब इंग्लिश में आप समझ जाएंगे। बहुत सारा सेल्फिश देश है चाइना, ये बता रहे हैं महापुरुष को।
वो विश्वासघात करेगा, वो विश्वासघात करने में ही माहिर है।
हाँ, तो वही हमारे भारत के बहुत सारा जमीन वो लूट कर ले जाएगा, वही भी लिखा है और सत्य हो गया है, सत्य हो गया है मालिका।
नहीं, ऑलरेडी तो ये सत्य हो चुका है और आगे भी ये सब ये रिपीट होगा।
ठीक है, रिपीट होगा, बहुत सारा जमीन चाइना के अंडर में चले जाएंगे।
अच्छा,
और हाँ, फिर से तो और क्या लिखा है, सर्वमिया देश एकाठी हेबे, भारत संगरे युद्ध करिबे।
फिर से
और इस बार लिखा है जो इस्लामिक स्टेट है वही भी मिलकर भारत के साथ युद्ध करेंगे, लेकिन भारत वही से मुंह तोड़ जवाब देगा और जीतेंगे तो भारत। वही समय अब नहीं, हाँ वही समय नहीं है जो समय चल रहा था, जो हम देखे थे वही चल रहा था।
विश्वगुरु भारत बनेगा।
चीन के साथ पराजय स्वीकार कर रहे थे भारत, लेकिन अभी मुंह तोड़ जवाब देंगे। और अभी तो हम खुल कर जिएंगे, क्योंकि हमारे जो महापुरुष ने लिखा है भारत को कोई नहीं हरा सकता। ये आप लिख कर रखिए, कोई अब जितने बड़े देश होंगे और भारत को हरा नहीं सकेंगे, क्योंकि आपने कुछ ही दिन को पहले दिखाए तो गर्व से आप भी कहेंगे हम भारतीय है। जब भी यूक्रेन में हमारे डॉक्टरी छात्र जो थे, डॉक्टर पढ़ रहे थे, वही स्टूडेंट फंस गए थे, वहां पर भी पाकिस्तान के थोड़ा स्टूडेंट भी थे जो डॉक्टरी पढ़ रहे थे, डॉक्टरी पढ़ रहे थे।
भारत के जो स्टूडेंट है वहां पर जो फंस गए थे, जी जी जी,
वही जब भी पाकिस्तान लौटे हमारे भारत के तिरंगा दिखाकर वो बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं, वहीं पर देखे आपको तो गर्व से कहेंगे हम भारतीय हैं, तिरंगा ऊपर आपके,
उन्होंने लौटे। उन्होंने भी वहाँ पे भी सोशल मीडिया में वीडियो हुआ था वायरल, उन्होंने बताया था कि हिंदुस्तान की मदद से हम लोग देश के बाहर आ पाए।
हाँ हम लोग चले आए। तो उससे आप जानकर निश्चिंत स्वरूप से आप गर्व से कहेंगे हम भारतीय हैं।
जी,
और जहाँ से एक काक भुसुंडी काक ने रामायण में कहा था और भारत में एक सुख पक्षी, और आप जानते हैं वही महाभारत और सभी भागवत को कहा था। तो हम निश्चिंत स्वरूप से हम भारतीय होकर गर्व से कहेंगे हम भारतीय। और उसी बात को आपको देखें कहेंगे विजय विश्व तिरंगा प्यारा, विजय झंडा ऊंचा रहे हमारा।
झंडा ऊंचा रहेगा हमारा,
तो निश्चित स्वरूप वो झंडा दिखाकर पाकिस्तान लौट रहे थे। तो वही हमारे भारत के साथ जो भी युद्ध करेंगे वही नामो निशान वो परास्त हो जाएंगे, वही मालिका में लिखा है।
उनका नाम निशान मिट जाएगा और वो हमेशा के लिए। जी स्वामी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। खूब सुंदर, बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य आपने हमारे दर्शकों के साथ शेयर किए। अभी आप सुन रहे थे स्वामी जी को। बाबा दिवाकर दास महाराज जी को आप सुन रहे थे, जो कि मालिका के रिसर्चर हैं और जगन्नाथ कथा संस्कृति के महान प्रचारक भी हैं। तो बाबा जी का ये मानना है, जो मालिका में लिखा है, आज से 500 साल पहले जो लिखा गया था मालिका, उसमें लिखा है कि द्वापरिक समय की ये बात है जब एक क्षण का युद्ध नहीं हुआ था और वो युद्ध होने वाला है कलयुग में।
हाँ, जो बाकी था वही समाप्त होगा कलयुग में।
तो हाँ, यानी अब वो समय निकट है। थर्ड वर्ल्ड वॉर की हम बात कर रहे हैं। जो भी महान, जो भी रथी महारथी योद्धाएं थे, वो सब विभिन्न देशों में वो जन्म ले चुके हैं और वो भारत आएंगे, एकजुट होंगे और भारत को सपोर्ट करेंगे। और अब तब जाके भारत उनको, हमारे जो विपक्ष में जितने भी सारे राष्ट्र हैं, जो मुसलमान कंट्रीज हैं, जो इस्लाम कंट्रीज हैं, जो भारत के खिलाफ युद्ध छेड़ेंगे तो तब भारत उनको मुंह तोड़ जवाब देगा। तो स्वामी जी आगे ये भी कह रहे हैं कि चाइना जो है सबसे विश्वासघात है और चाइना को भी भारत जो है मुंह तोड़ जवाब देगा। समय आने पर चाइना के नामो निशान मिटा देगा भारत, तब जाके भारत बनेगा विश्वगुरु। तो मालिका के आगे भी हमारे साथ जुड़े रहिए। भविष्य मालिका में और भी दिलचस्प बातें जो भविष्य में सत्य में रूपांतरित होने वाले हैं, और इस पर हम बहुत सारे एपिसोड, बहुत सारे वीडियोस बनाने वाले हैं बाबा जी के साथ। हम इस विषय पर चर्चा करेंगे, जुड़े रहिए। तब तक जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।